Hello guys, welcome to Anshu biology education centre. I am Anshuraj Gupta. आज हम लोग देखेंगे पार्ट टू 2009 से 2022 तक का subjective question का question bank, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पार्ट वन करा दिया गया था, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चैनल पर जो भी नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है write two symptoms of AIDS. AIDS का दो सिम्टम्स बतलाना है। तो एक यहाँ पे हो गया वेट लॉस और एक हो गया फीवर, ये दो सिम्टम्स है एड्स का। और भी बहुत सारे सिम्टम्स है बट यहाँ पे दो ही पूछ रहा है, तो यहाँ पे दो ही हम लोग लिखेंगे। नेक्स्ट है डिफाइन क्लोन्स। क्लोन्स जो है होता क्या है, गिव वन एडवांटेज, एक एडवांटेज बतलाना है और एक डिसएडवांटेज भी बतलाना है, एक एडवांटेज बतलाना है और एक डिसएडवांटेज बतलाना है। तो क्लोन्स जो है ये कैरेक्टरिस्टिक्स होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। इसका डिफिनेशन जो है हो जाएगा it is a genetically and morphologically similar to parent organism. Parent के जैसा ही दिखने में भी और जेनेटिकली भी जो है पेरेंट के जैसा होगा। प्रोजेनी जो है पेरेंट के जैसा ही होगा, एग्जैक्ट उसका कॉपी होगा, उसको कहते हैं क्लोन्स। इसका एडवांटेज ये हो जाएगा कि parental character maintain, parental character जो है मेंटेन है, क्योंकि जो भी कैरेक्टर जो है पेरेंट में है वही कैरेक्टर सेम जो है प्रोजेनी में है, तो कैरेक्ट पेरेंट कैरेक्टर जो है उसको मेंटेन कर कर रखे हुए हैं। इसका डिसएडवांटेज हो जाएगा कि उसमें कोई वेरिएशन नहीं होता है, उसमें तो कोई वेरिएशन ही नहीं हो रहा। अगर पेरेंट ऑर्गेनिज्म जो है उसके लिए अगर अनफेवरेबल कंडीशन अगर आया तो प्रोजेनी के लिए भी अनफेवरेबल कंडीशन आ जाएगा, क्योंकि वेरिएशन हुआ ही नहीं है। अगर 40 डिग्री सेल्सियस तक अगर ये एब्जॉर्ब कर सकता है पेरेंट, तो प्रोजेनी भी जो है 40 तक ही कर सकता है, इससे हाई नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे वेरिएशन नहीं होता, ये डिसएडवांटेज हो जाएगा। डिफाइन वैक्सीन, अब वैक्स सॉरी डिफाइन वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन को डिफाइन करना है तो introducing vaccine into the body for protection from disease. Disease से प्रोटेक्शन करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग वैक्सीन लेते हैं, उसी को कहते हैं वैक्सीनेशन। उसको क्या कहते हैं, वैक्सीनेशन कहते हैं। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। What do you understand by BT cotton? BT cotton जो है ये होता क्या है, तो ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है। ये कैसा है, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है बाय इंसर्टिंग डिजायर्ड जीन, और डिजायर्ड जीन को जो है कहते हैं क्राई जीन। डिजायर्ड जीन जो है ये प्रेजेंट होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस में।
बैसिलस थुरिंजिएंसिस में जो है प्रेजेंट होता है डिजायर्ड जीन, जिसको क्राइजीन बोलते हैं। जिसको क्या बोलते हैं? क्राइजीन बोलते हैं। और ये जो है क्राइजीन, इसमें होगा ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन। इसमें क्या होगा? ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन होगा। तो हम लोग जानते हैं ट्रांसक्रिप्शन से बनता है आरएनए और आरएनए में होता है ट्रांसलेशन, जिससे बनता है प्रोटीन। तो क्राई प्रोटीन यहाँ पे बना। यहाँ पे क्या बना? क्राई प्रोटीन बना। कहाँ पे क्राई प्रोटीन बन रहा? बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर बन रहा है। और ये जो है ये प्रोटॉक्सिन होता है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर में प्रोटॉक्सिन होता है, ये हार्म नहीं करता है। बट जैसे ही अगर कोई इंसेक्ट इसको अगर खाता है तो उसके अंदर होता है, मौत के अंदर अल्कलाइन होता है, तो वो जो है क्राई प्रोटीन उसमें सोलुबल हो जाता है, जिसके कारण जो है इंसेक्ट को हार्म पहुंचाता है। बट ये बैक्टीरिया जो है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, इसमें क्राई प्रोटीन प्रेजेंट है, बट ये हार्म नहीं करता, बट ये हार्म नहीं करता। और इस क्राई प्रोटीन को जो है इंट्रोड्यूस कर दिया साइंटिस्ट कॉटन में। इसको किसमें इंट्रोड्यूस किया? कॉटन में। तो यहाँ पे जो जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट जो है ये बनता है, उसका नाम हो जाएगा BT cotton. BT bacillus thuringiensis के अंदर जो डिजायर्ड जीन होता है उससे प्रोटीन बनाया गया और उसको जो है इंट्रोड्यूस कर दिया गया किसमें? कॉटन में, by vector Agrobacterium tumefaciens, by vector Agrobacterium tumefaciens की मदद से। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट है describe benefit of transgenic animal. Transgenic animal, animals का जो है हमें बेनिफिट्स बतलाना है। तो इट इम्प्रूव ह्यूमन हेल्थ, ये क्या इम्प्रूव किया? ह्यूमन हेल्थ को इम्प्रूव किया। और obtain high value product, high value of product को ये ऑब्टेन करता है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स जो है ये क्या कर रहा है? ऑब्टेन किया हाई वैल्यू प्रोडक्ट को। Describe congenital disease. Congenital disease यानी disease present since from birth, birth से ही डिजीज होता है। अब बर्थ से तो डिजीज होता है, बट ड्यू टू किसके कारण होता है? जेनेटिक और क्रोमोसोमल म्यूटेशन के कारण होता है। कैसे होता है? बाय जेनेटिक और क्रोमोसोमल म्यूटेशन के कारण जो है ये कंजेनिटल डिजीज होता है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। What is food web? Food web जो है होता क्या है? Name the organism of two food chain. दो फूड चेन का यहाँ पे नाम बतलाना है इन ए टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम। तो सबसे पहले देखते हैं फूड वेब होता क्या है। तो consist of all food chain in ecosystem. Ecosystem में जितना भी फूड चेन है ना, वो सबको मिलाकर हम कहते हैं फूड वेब। वो सबको मिलाकर क्या कहते हैं? फूड वेब कहते हैं। दो यहाँ पे नाम पूछ रहा था, तो देखो यहाँ पे एक है ग्रास, ग्रास को खाया गोट और गोट को खाया लायन। नेक्स्ट यहाँ पे है ग्रास को खाया ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को खाया फ्रॉग और फ्रॉग को खाया स्नैक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है define tissue culture. Tissue culture जो है होता क्या है? The production of new plant, production of new plant from the piece of tissue. Tissue, tissue से जो है हमें नया प्लांट मिलता है, टिश्यू से हमें नया प्लांट मिलता है। अब ये टिश्यू जो है आया कहाँ से? तो प्लांट में होता है, प्लांट में है टिश्यू, वहाँ से जो है वो रिमूव हुआ और उसको हम लोग ही करते हैं, हम लोग जो है उसको रिमूव कर कर उससे हम नया प्लांट बनाते हैं। उससे हम क्या बनाते हैं? नया प्लांट बनाते हैं, जिसको इस होल कल्चर को कहते हैं टिश्यू कल्चर। इसको क्या कहते हैं? टिश्यू कल्चर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is restriction endonuclease. Restriction endonuclease को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स भी कहते हैं। तो the enzyme which clips DNA into DNA fragments. DNA को जो है डीएनए फ्रैगमेंट्स में तोड़ता है, छोटे-छोटे डीएनए में जो है क्लिप्स कर देता है, काट देता है, उसको कहते हैं रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज। ये क्या है? ये एक एंजाइम है, ये एक एंजाइम है, इसको रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स भी बोलते हैं। तो आप लोग स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए। What is the function of corpus luteum? Corpus luteum का फंक्शन जो है क्या होता है? तो कॉर्पस ल्यूटियम का फंक्शन जो है ये हो जाएगा, ये मेंटेन करता है इंडोमेट्रियम लाइनिंग को। इंडोमेट्रियम का जो लाइनिंग होता है उसको मेंटेन कर कर रखता है। किस लिए मेंटेन करता है? तो फॉर इम्प्लांटेशन। इम्प्लांटेशन के लिए जो है इंडोमेट्रियम लाइनिंग को मेंटेन कर कर रखता है कॉर्पस ल्यूटियम। तो इसका फंक्शन ये है। और ये प्रोगेस्टेरोन हार्मोन्स को जो है ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस करता है। कॉर्पस ल्यूटियम क्या करता है? काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोगेस्टेरोन को ये प्रोड्यूस करता है। नेक्स्ट है व्हाट इज एमनियोसेंथेसिस। एमनियोसेंथेसिस का मतलब जो है क्या होता है? तो it is a diagnosis of foetus and chromosomal disorder. कहने का मतलब है ना कि इस प्रोसेस से जो है, इस टेक्निक से जो है हमें पता चलता है कि फीटस जो है, जो बेबी जो है वो लड़का है या लड़की है। और फिर इससे हम क्रोमोसोमल डिसऑर्डर को भी पता कर सकते हैं। जैसे किसी को डिजीज जन्म से ही होता है क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स या फिर जेनेटिक डिसऑर्डर्स होता है, तो वो सब जो है हम इस टेक्निक से हम चेक कर सकते हैं कि हुआ है उसको डिसऑर्डर या फिर नहीं हुआ है। और इससे जो है हम फीटस को भी डायग्नोसिस कर सकते हैं कि किस प्रकार का है, लड़का है या लड़की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write two major function of ovary and testis. Ovary का फंक्शन बतलाना है और टेस्टिस का भी फंक्शन बतलाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं फंक्शन ऑफ ओवरी।
ओवरी का फंक्शन ये है कि इट प्रोड्यूस सेक्स सेल्स और फीमेल सेक्स सेल बनाता है, मेल सेक्स सेल नहीं, फीमेल सेक्स सेल को प्रोड्यूस कौन करता है? ओवरी। और it produce sex hormone, sex hormones को भी जो है प्रोड्यूस ओवरी करता है, बट फीमेल सेक्स और हार्मोन्स, इस्ट्रोजन और प्रोगेस्टेरॉन, इस्ट्रोजन और प्रोगेस्टेरॉन हार्मोन्स को जो है ओवरी प्रोड्यूस करता है। अब फंक्शन ऑफ टेस्टिस है, टेस्टिस का फंक्शन जो है ये हो जाएगा it produce sex cell but male sex cell, male sex cell को जो है ये टेस्टिस बनाता है। इट प्रोड्यूस सेक्स हार्मोन, और सेक्स हार्मोन जिसका नाम है टेस्टोस्टेरॉन, जिसका क्या नाम है? टेस्टोस्टेरॉन नाम है, उसको प्रोड्यूस कौन कर रहा है? टेस्टिस करता है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। What do you mean by term pathogen? Pathogen का मतलब जो है क्या होता है? तो the micro organism which cause disease, जो डिजीज कॉज करता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको पैथोजन कहते हैं। वैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डिजीज कॉज करता है, वैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो क्या करता है, डिजीज कॉज करता है, उसको क्या कहते हैं? पैथोजन कहते हैं। Why did Mendel select pea plant? क्यों मेंडल जो है सिलेक्ट किया था पी प्लांट को एज ए एक्सपेरिमेंटल मटेरियल? ये क्यों किया था, किस रीजन से जो है ये मेंडल जो है ये पी प्लांट को सिलेक्ट किया था? तो सबसे पहले यहाँ पे ये लिख लेंगे Mendel select pea plant as a experimental material because of life span of pea plant is short. काफी कम लाइफ स्पैन इसका, इसका लाइफ स्पैन कैसा है? काफी कम लाइफ स्पैन है और इजी टू कल्टीवेट, और इजीली कल्टीवेट कर, किया जा सकता है, इजीली कल्टीवेट किया जा सकता है और लाइफ स्पैन इसका काफी छोटा है। दो मार्क्स क्वेश्चन में ये पूछा गया है, तो यहाँ पे दो पॉइंट ही हम यहाँ पे लिखेंगे। वन मार्क्स क्वेश्चन रहता तो one point, two marks question तो टू मार्क्स। तो यहाँ पे इतना दो पॉइंट जो है काफ़ी है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करिएगा। पार्ट वन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग जाकर प्लीज़ उसको देख लीजिएगा जो नहीं देखे होंगे। Thank you for watching.